बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रिस्पेक्टिव व्यूअर्स, रिसेंटली आप सभी को पता होगा, आप लोगों ने एडवर्टाइजमेंट देखी होगी जो GHQ में सिविलियन के हवाले से डिफरेंट जॉब्स की अनाउंसमेंट हुई थी। काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। उन्हीं डिफरेंट पोस्टों में से दो पोस्टों का नाम है जी UDC और LDC। ठीक है, UDC stands for upper division clerk, LDC stands for lower division clerk. ठीक है, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। BPS UDC में जो आपको दिया जाएगा वो थर्टीन दिया जाएगा और LDC में आपको BPS eleven दिया जाएगा। ठीक है, टोटल पोस्टें भी आप ये नोट कर लें, टोटल बनती हैं UDC और LDC को मिलाकर फोर्टी थ्री। काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। एक्चुअली इनमें UDC की 22 है और LDC की 21 है। ठीक है, तो जो जो कैंडिडेट्स भी इन पोस्टों को अवेल करना चाहते हैं, अगर आपने भी अप्लाई किया हुआ है या आप करना चाहते हैं, इस अपॉर्चुनिटी को अवेल करना चाहते हैं, तो आपने ये वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लेना। इंशाल्लाह आज की वीडियो देखने के बाद मैं आप लोगों को एक डायरेक्शन प्रोवाइड करने जा रहा हूँ। रिसेंटली आप सभी को पता है, मैंने कल ही एक वीडियो अपलोड की थी, वो असिस्टेंट के हवाले से थे। काफ़ी कैंडिडेट्स के मैसेज आ रहे कि सर आप इसी तरह UDC और LDC के हवाले से भी इनकी जो जॉब डिस्क्रिप्शन है ना, उन पर भी हमें Guidelines दें। तो आज की वीडियो में जो आप लोगों के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैंने इस स्लाइड में कवर किए हुए हैं, उसी का आंसर शेयर करने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले हम देखेंगे एजुकेशन की बात करेंगे कि कौन कौन से कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, मीन कि आपकी तलीम क्या मांगी गई है, ठीक है, UDC और LDC के लिए। नेक्स्ट बात करेंगे कि एज क्राइटेरिया क्या रखा गया है। फर्दर बात करेंगे आपने कैसे अप्लाई करना है। नेक्स्ट बात करेंगे जी कि सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में कि आपको किन किन मराहल से गुजरना पड़ेगा। फर्दर देखेंगे जी स्किल टेस्ट Guidelines, जो आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट होगा और फर्दर जो कंप्यूटर लिटरेट से रिलेटेड है, ठीक है, तो उसी हवाले से भी मैं आप लोगों को Guidelines शेयर करने जा रहा हूँ। नेक्स्ट बात करेंगे जी सैलरी की, UDC और LDC की जो आप लोगों का बहुत बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट बात करेंगे जी ड्यूटी, आपने एज आ UDC और LDC क्या काम करना होता है। जॉब नेचर की बात करेंगे। फर्दर मोस्ट इंपॉर्टेंट इनका सिलेबस पैटर्न क्या होगा, ठीक है, ये भी आप लोगों का बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट कि आपने इनकी प्रिपरेशन कहाँ से करनी है, जो आप लोगों का पहला पेपर होगा, ठीक है। इसके अलावा और भी कुछ इनके क्वेश्चन है फैसिलिटीज से रिलेटेड जो मिलते जुलते होंगे ना, ठीक है, वो मैं साथ साथ आपके तमाम क्वेश्चन कोशिश करूँगा कि उनका आंसर शेयर कर दिया जाए। तो आपने थोड़ा सा सब्र रखना है। एक चीज़ सबसे पहले ये नोट कीजिएगा, ये UDC और LDC की जो जॉब्स है ना, ये काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। तादाद भी मैंने आपको सबसे पहले बता दी है। तो एजुकेशन की बात करते हैं जी, तो एजुकेशन में UDC की सबसे पहले बात करते हैं। UDC में आप लोगों की जो तलीम है ना वो इंटरमीडिएट रिक्वायर्ड है। बारह साल आपकी तलीम इसमें रिक्वायर्ड है। साइंस आर्ट किसी भी सब्जेक्ट में है ना, तीन साल आपको डिप्लोमा भी किया ना जो इंटरमीडिएट के इक्वल है, तो आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं UDC के लिए, ठीक है। LDC के लिए बात करते हैं। LDC के लिए सिंपल आपका मैट्रिक तलीम रिक्वायर्ड है। साइंस आर्ट किसी भी सब्जेक्ट में है ना तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं जी एज की। एज UDC और LDC के लिए क्या मांगी गई है। UDC के लिए जो एज मैंशन की गई है एडवर्टाइजमेंट पर वो अठारह से तीस साल है और फर्दर LDC के लिए भी उन्होंने अठारह से तीस साल एज मेंशन की गई है, ठीक है। एज को मद्देनजर रखते हुए आपने अप्लाई करना है। नेक्स्ट बात करते हैं आपने कैसे अप्लाई करना है। अप्लाई के हवाले से मैं उम्मीद करता हूँ काफ़ी कैंडिडेट्स को पता होगा, मेरे चैनल पर जो सेकंड वीडियो है ना वो मैंने एडवर्टाइजमेंट और अप्लाई के हवाले से बनाई हुई है। तो अगर आपको अप्लाई में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आपने वो वीडियो देख लेनी है, इंशाल्लाह आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। हाँ, एक क्वेरीज था जो आप लोग बैंक ड्राफ्ट के हवाले से पूछ रहे थे, वो मैंने आपको रिसेंटली वीडियो में उसका आंसर दे दिया कि आपने कोई भी बैंक ड्राफ्ट नहीं बनाना, सिर्फ आपने वो जो डिपॉजिट स्लिप है ना वो जमा करवाने के बाद वो अपने साथ आपने ले आनी है, ठीक है, घर, ठीक है। कुछ एक और कैंडिडेट्स कल एक वीडियो पर मीन के कमेंट्स कर रहे कि सर वो मीन कि हमने कैसे जाना है, किस बैंक में जाना है। बैंक अल हबीब की आपने किसी भी ब्रांच में जाना है, ठीक है। तो आपने वहाँ जाकर जो अकाउंट नंबर मेंशन किया हुआ है, मैंने आपको बताया हुआ है, तो वो अकाउंट नंबर की आपने डिपॉजिट पर अपनी तमाम इन्फॉर्मेशन को फिलअप करके वहाँ जमा करवा देने हैं। कितने? थ्री हंड्रेड, ठीक है। तो ये सिंपल सा इनका प्रोसीजर है। फीस के हवाले से फर्दर आकर घर अप्लाई कर दीजिएगा। कैसे आपने फॉर्म को फिलअप करना है ये भी मैंने तरीका कर बताया हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं जी सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में कि आपको किन किन मराहल से गुजरना पड़ेगा। ये भी ऑलमोस्ट इनमें सेम ही है, ठीक है, सिर्फ टाइपिंग का डिफरेंस है, ठीक है, वो मैं आपको फर्दर बताने जा रहा हूँ। तो अप्लाई करने के बाद विद इन टू मंथ के अंदर अंदर, मैंने आपको कल भी एक रीज़न बताई थी कि ड्यू टू इलेक्शन कंपेन की वजह से, जैसा कि आप सभी को पता ना है कि पाकिस्तान में थोड़ी सी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी ज़्यादा हुई हुई है, तो पेंडिंग में जा सकता है, ठीक है। तीन माह भी हो सकते हैं, फर्दर चार माह भी, भी पेंडिंग में जा सकता है, लेकिन मैं यही विश करता हूँ कि होपफुली सब बेहतर हो, ठीक है। तो आप लोगों के जल्दी से ये तमाम रिक्रूटमेंट्स का प्रोसेस मुकम्मल हो जाए और आप मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में जो जी एच क्यू की जॉब्स है ना उनमें भर्ती हो जाएँ। तो सबसे पहला जो आप लोगों का टेस्ट होगा वो रिटन बेस्ड टेस्ट होगा। उसका Paper pattern क्या होगा UDC और LDC के लिए, वो मैं आपको नेक्स्ट बताने जा रहा हूँ। आप तो जो रिटन बेस्ड टेस्ट में क्वालिफाई कर लेंगे, जो मेरिट पर कैंडिडेट्स आते हुए होंगे, ठीक है, फर्दर उनका होगा जी स्किल टेस्ट। स्किल टेस्ट में आप सभी को पता है UDC के लिए जो टाइपिंग स्पीड मेंशन की गई है वो ट्वेंटी फाइव वर्ड पर मिनट आपने स्पीड निकालनी है। LDC के लिए थर्टी है और UDC के लिए twenty five word पर मिनट स्पीड मांगी गई है। तो आपने कोशिश करनी है, अगर 25 है तो आपने 30, 30 से अबव निकालनी है। अगर 30 रिक्वायर्ड है तो फिर तो आप 31, 32 भी निकालेंगे ना तो अच्छी है, ठीक है। तो इसलिए अगर आपका बेसिक लेवल को टाइपिंग से रिलेटेड आपको कोई इन्फॉर्मेशन नहीं ना, तो आपने अपने घर में लैपटॉप या पीसी पर डेली प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, क्योंकि वहाँ प्रेशर होता है, 25 भी निकालना मुश्किल हो जाता है अगर आपकी अच्छे से घर में प्रैक्टिस ना हो। तो आपने लाजमी अभी से प्रैक्टिस करके जाना है। तो जो जो कैंडिडेट्स भी टाइपिंग में क्वालिफाई कर लेंगे, जो स्पीड रिक्वायर्ड है वो निकाल देंगे, तो नेक्स्ट उनका होगा जी कंप्यूटर लिटरेट से रिलेटेड, वो आप लोगों का प्रोफिशिएंसी टेस्ट उसे कहते हैं, ठीक है। तो वो आप लोगों को बेसिकली वो आपको एक पेज भी दे सकते हैं, आपने एज इट इज़ उसको परफॉर्म करना है प्रैक्टिकली अंदाज में। फर्दर आपको एक पेपर में question M S Excel, power point, word से रिलेटेड भी दिए जा सकते हैं, तो वो भी मीन के वो डिपेंड करता है डिपार्टमेंट पर, ठीक है। एक चीज़ और नोट कीजिएगा, ये डिपार्टमेंट खुद ही टेस्ट लेगा, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की जानिब से ही आप लोगों का जो रिक्रूटमेंट्स का प्रोसेस है ना मुकम्मल किया जाएगा, कोई भी ऑथोराइज टेस्टिंग एजेंसी नहीं लेगी। तो स्किल टेस्ट में जो चीज़ें रिक्वायर्ड, टाइपिंग और प्रोफिशिएंसी टेस्ट के बाद फर्दर आप लोगों का ना एक शॉर्ट सा होगा साइकोमेट्रिक टेस्ट, इसे आप इंटेलिजेंस बेस्ड टेस्ट भी कह सकते हैं। और ये कोई मीन के इतना डिफिकल्ट नहीं होता है, शॉर्ट सा होता है, सात से आठ मिनट की ड्यूरेशन का वाइवा टाइप होता है, ठीक है। आपको एक पेज भी दिया जा सकता है वहाँ, ठीक है। आपको बेसिकली इसमें जो ऑब्जेक्टिव होता है ना वो आपकी मेंटल एबिलिटी चेक करना होता है, ठीक है। तो इसको क्लियर करने के बाद जो जो कैंडिडेट्स भी क्वालिफाई हो जाएंगे, तो नेक्स्ट आप लोगों का होगा फाइनल इंटरव्यू। तो इंटरव्यू के हवाले से मैं एक सेपरेट इंशाल्लाह वीडियो बनाऊंगा कि आपने कैसे ड्रेसिंग करके जाना, जिस दिन इंटरव्यू देने जाना है, कौन कौन से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, कैसे आपने उनका आंसर देना है, किन किन एरियाज़ को आपने कवर करके जाना पहले से ही। तो ये आपको एक डिटेल वीडियो सेपरेट इसी चैनल को तबस्सुम से मिल जाएगी। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपने चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लेना है। तो जो जो कैंडिडेट्स भी इंटरव्यू में अच्छे मार्क्स सिक्योर कर लेंगे, क्वालिफाई कर लेंगे, तो देन उन्हीं कैंडिडेट्स का मीन के मेडिकल करवाया जाएगा। मेडिकल आप लोगों का इंटरव्यू के बाद होगा, ये भी आप नोट कर लें। कोई पुशअप सिटअप्स, कोई हाइट की रिक्वायरमेंट्स नहीं होगी, सिर्फ आप लोगों को फिजिकली इंटरनली तौर पर चेक कर लिया जाएगा। बेसिकली मैं आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था, मेडिकल में आप लोगों का कोई इतना ज़्यादा स्ट्रिक्ट नहीं होता, सिर्फ जो चेक करने का मेन ऑब्जेक्टिव होता है आया को आपको कोई ऐसी डेंजरस बीमारी तो नहीं है जिससे दूसरे डिपार्टमेंट के लोग डिस्टर्ब हों, ठीक है। तो यही ऑब्जेक्टिव होता है, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कुछ। और देन मेडिकल के बाद आप लोगों को ऑफर लेटर जारी कर दिए जाते हैं और मेडिकल के साथ साथ आप लोगों की सैलरी भी स्टार्ट हो जाती है। एक चीज़ और नोट कीजिएगा, पोस्टिंग के हवाले से कुछ कैंडिडेट्स पूछ रहे थे कि आप लोगों की पोस्टिंग कहाँ होगी। पोस्टिंग आप लोगों की इस्लामाबाद और रावलपिंडी इन्हीं दो सिटीज़ में होगी, ठीक है। ये कुछ कैंडिडेट्स पूछ रहे थे, बाकी एडवर्टाइजमेंट पर भी उन्होंने मेंशन किया हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं जी आप लोगों की सैलरी की कि UDC और LDC की सैलरी कितनी होगी, ये बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। UDC में जो आप लोगों के वैसे एक चीज़ सबसे पहले ये नोट कर लें, फैसिलिटीज़ मैं आपको बता देता हूँ। कुछ कुछ कैंडिडेट्स पूछ भी रहे थे फैसिलिटीज़ के हवाले से। फैसिलिटीज़ को आपको इतनी कोई ख़ास नहीं दी जाती। मैंने आपको असिस्टेंट की पोस्ट में भी बताया था, उसमें भी आपको कोई अकामोडेशन फर्दर कोई गाड़ी शाड़ी ऐसी कोई सीन नहीं होता। तो इसलिए UDC और LDC में भी ज़्यादातर आपको मीन के सैलरी ही आप सबर कर लें कि सैलरी आपको दी जाएगी। फर्दर जैसे असिस्टेंट में कुछ बेनिफिट्स मैंने आपको बताए थे ना कि ड्यूरिंग सर्विस मेडिकल के हवाले से कुछ फैसिलिटीज़ आपको दी जाती हैं और आफ्टर रिटायरमेंट्स आप लोगों को कुछ बेनिफिट्स मिलते हैं, तो ये UDC और LDC पर भी लागू होते हैं, ठीक है। बाकी ये डेटा एंट्री ऑपरेटर और स्टेनोटाइपिस्ट के लिए भी होते हैं। बाकी इसके अलावा कोई भी आपको अदर फैसिलिटीज़ नहीं दी जाती। तो बतौर UDC आप लोगों की जो स्टार्टिंग सैलरी है ना वो 33 से लेकर 36,000 के अराउंड आप लोगों को स्टार्टिंग सैलरी दी जा सकती है, ठीक है। LDC में 28 से लेकर 32,000 के अराउंड आप लोगों की सैलरी दी जा सकती है, ठीक है। थोड़ी सी फ्लक्चुएशन हो सकती है लेकिन इसी के अराउंड होगी, ठीक है। मैं ये लास्ट जो कैंडिडेट्स रिसेंटली भर्ती हुए हैं ना, मैं उसी के अकॉर्डिंग बात कर रहा हूँ, क्योंकि इस पर थोड़ी सी फ्लक्चुएशन आई है, दो तीन हज़ार का डिफरेंस है, तो इसलिए मैंने आपको पहले बता दिया कि फ्लक्चुएशन हो सकती है लेकिन इन्हीं के राउंड अबाउट होगी जो मैंने आपको फिगर्स बताई हैं। ड्यूटीज़ की बात कर लेते हैं। बतौर UDC और LDC नॉर्मली इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है, बाकी ये क्लरिकल जॉब्स हैं, ऑफिस में रहते हुए आपने कंप्यूटर पर काम करना है। और ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि असिस्टेंट के अंडर आपने काम करना होता है, जे stenotypist, data entry operator, UDC, LDC, ये बतौर इनके असिस्टेंट के अंडर आपने काम करना है। और क्या काम करना है, ये आप बेसिकली आपने कंप्यूटर्स पर काम करना है, जितना भी आप लोगों के डिपार्टमेंट्स में मटीरियल से रिलेटेड, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन से रिलेटेड, ठीक है, जो आपको एक असिस्टेंट इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड करेगा तो आपने वो तमाम डेटास को मैनेज करना, उनको रिकॉर्ड करना है और फर्दर आपने प्रोसीड करना होता है। बेसिकली यही काम होता है UDC और LDC का। इसके अलावा डिपार्टमेंट्स के जो एम्प्लॉय हैं उनकी सैलरी से रिलेटेड, उनकी पेंशन से रिलेटेड, ठीक है, ये तमाम चीज़ें आपने मैनेज करनी होती है बतौर UDC और LDC। नेक्स्ट जॉब नेचर, ये मैंने आपको बता ही दिया कि आपने ऑफिस में रहते हुए काम करना है, कंप्यूटर पर काम करना है। कंप्यूटर से रिलेटेड एक चीज़ और नोट कीजिएगा, अगर आपको बेसिक मीन के एक्सेल से रिलेटेड नॉलेज नहीं ना, तो आपने आज से ही videos देखनी शुरू कर देनी है। ट्यूटोरियल देखें, घर में प्रैक्टिस करें, क्योंकि प्रेफर ही उन्हीं कैंडिडेट्स को किया जाएगा जिनका कंप्यूटर में थोड़ा सा नॉलेज ज़्यादा होगा। मीन के बेसिक लेवल तो कम अज़ कम आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए ना। स्पेशली एम एस एक्सेल की बात कर रहा हूँ। कंप्यूटर से मुराद ये नहीं कि आपको माउस या कीबोर्ड चलाना आना चाहिए, कंप्यूटर से मुराद बेसिकली ये होता है, आपको वैसे कंप्यूटर का भी पता होना चाहिए, थोड़ी बहुत बेसिक नॉलेज। और फर्दर जो मेन चीज़ होती है ना वो होती है एम एस ऑफिस से रिलेटेड। एम एस ऑफिस में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आ जाता है ना वो एम एस एक्सेल होता है, क्योंकि ऑफिस में एम एस एक्सेल का ही ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। फर्दर अगर वर्ड और पावर पॉइंट भी आता है तो फिर तो वारे नहीं आ रहे, ठीक है। मीन के आपके लिए फ़ायदेमंद ही है ना अगर आपको आता है। कोई अगर डिपार्टमेंट आपको कह दे कि आपने ये हमें थोड़ी सी प्रेजेंटेशन के लिए स्लाइड्स बना के देनी है, तो आप इजीली मीन के अपनी रेपुटेशन बढ़ा सकते हैं अगर आपको पावर पॉइंट आता होगा। तो इसलिए जितनी भी स्किल है ना आपने ये बेसिक चीज़ें तो आपने लाजमी सीखनी है। अच्छा जी, नेक्स्ट बात करते हैं जी सिलेबस के हवाले से। सिलेबस आप लोगों का क्या होगा UDC और LDC। देखिए सबसे पहले मैंने आपको बताया ना कि आप लोगों का अप्लाई करने के बाद पहला टेस्ट जो होगा वो रिटन बेस्ड टेस्ट होगा। अब रिटन बेस्ड टेस्ट का मतलब ये नहीं कि एमसीक्यूज वहाँ टाइप का टेस्ट होगा। मैं लास्ट एडवर्टाइजमेंट रिक्रूटमेंट के अकॉर्डिंग बात कर रहा हूँ, हो सकता है कि इस बार कुछ चेंजिंग हो जाए, ठीक है, कोई एमसीक्यूज टाइप आपको पेपर आ जाए, लेकिन फ़िलहाल फ़िलहाल जो लास्ट के अकॉर्डिंग था ना मैंने अभी वही आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, क्योंकि आपको आइडिया हो जाए, ठीक है। आप लोग पूछ भी रहे थे, बाकी अभी ऑफिशियली कोई भी अनाउंसमेंट नहीं हुई। लास्ट टाइम जो UDC और LDC का मेन के Paper pattern था ना वो 60 मार्क्स पर मुश्तमिल था, असिस्टेंट का भी 60 और UDC और LDC का भी। लेकिन डिफरेंस ये था कि UDC और LDC में आप लोगों को फिलिंग द ब्लैंक्स पूछे गए थे, ठीक है। मीन के आपने देखा ही होगा ना कि फिलिंग द ब्लैंक्स आपने क्या करना, जो ऑप्शन मीन के वहाँ छोड़ा हो आपने उसको फिलअप करना होता है, जो वहाँ मीन के पुट करना हो, ठीक है। तो ये बड़ा बेसिक सा मीन के इनका Paper pattern था। 60 मार्क्स टोटल थे, उनमें इंग्लिश के पार्ट थे, इंग्लिश में कुछ फ़िक्रे पूछे गए थे, कॉम्प्रीहेंशन थे, ठीक है। इसके अलावा कुछ फ्रेजल वर्ब थे। नेक्स्ट जनरल नॉलेज था, ठीक है, जिनमें कंट्रीज़ के स्पेशली कैपिटल्स की बात कर लें, कैपिटल पूछे गए। फर्दर इंटरनेशनल एयरलाइन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन, डेजर्ट से रिलेटेड क्वेश्चन, और नेक्स्ट पाक स्टडी के हवाले से पाकिस्तान के माउंटेन सिस्टम, रिवर सिस्टम के हवाले से, और ये इस तरह के मीन के क्वेश्चन पूछे गए थे। ये क्वेश्चन इस एंगल से पूछे गए थे, फॉर एग्जांपल पाकिस्तान की कोई तीन माउंटेन रेंजेस की इनके नाम लिखें, तो अगर आपको आते होंगे तो आपने वहाँ पेंसिल की मदद से लिख देना है। एक चीज़ और याद रखिएगा, जिस दिन आपने पेपर देने जाना है, एक तो आपने आईडी कार्ड साथ लेके जाना है, पेंसिल भी साथ लेके जानी है, रोल नंबर स्लिप भी साथ, और फर्दर जो आपने बैंक में डिपॉजिट स्लिप मीन की जमा करवाई है ना उसकी रसीद भी साथ लेके जानी है, ठीक है। ये तीन से चार चीज़ें आपने लाजमी टेस्ट वाले दिन साथ लेके जानी है। तो ये मैं आपको क्वेश्चन का तरीका का बता रहा था कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया, कोई एम सी क्यूज़ टाइप नहीं, कोई ऑप्शन नहीं, ठीक है। इस तरीके के साथ आपसे क्वेश्चन हो सकता है कि इस बार भी ज़्यादा चांसेस हैं कि वही टाइप का पेपर होगा जो लास्ट रिक्रूटमेंट के अकॉर्डिंग था। नेक्स्ट कंप्यूटर से रिलेटेड कुछ फुल फॉर्म्स आ जाती हैं, स्पेशली जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था HTML की फुल फॉर्म, CPU की फुल फॉर्म, USB की फुल फॉर्म, ठीक है, और फर्दर URL का एब्रीवेशन क्या होता है। तो ये मैं आईडीए के तौर पर बता रहा हूँ, ये आपको एब्रीवेशन आने चाहिए। शॉर्टकट की से रिलेटेड, ठीक है, कंट्रोल जी किसके लिए यूज़ होता है ये आपको पता होना चाहिए, कंट्रोल वाई, कंट्रोल सी, ठीक है। तो ये आपको शॉर्टकट कीज़ भी आनी चाहिए।
नेक्स्ट इसके अलावा आपको करंटली जो करंट अफेयर्स से रिलेटेड है, करंटली जो पाकिस्तान की कैबिनेट है उनमें मिनिस्टर्स के नाम आने चाहिए। फॉर एग्जांपल फाइनेंस मिनिस्टर का क्या नाम है, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का क्या नाम है, ministry of population and welfare का कौन है, ठीक है, गवर्नर स्टेट बैंक कौन है, करंटली जो चेयरमैन एफबीआर है उसका क्या नाम है, डीजी एफआईए कौन है, ठीक है, उसका क्या नाम है, स्टॉक एक्सचेंज का चेयरमैन कौन है। तो आपको करंटली जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट की पर्सनैलिटीज़ है ना, इनको भी नाम आना चाहिए, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ों को मिलाकर आप लोगों के सिक्सटी मार्क्स पर मुश्तमिल इनके पेपर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं आपने कैसे प्रिपेयर करना है। देखें इंग्लिश और जनरल नॉलेज पाक स्टडी के हवाले से मैंने अपने चैनल पर काफ़ी मटीरियल्स अपलोड किया हुआ है, तो आप वहाँ से भी प्रिपरेशन कर सकते हैं। फर्दर कंप्यूटर के हवाले से भी मैंने शॉर्टकट कीज़ को भी सेपरेट से प्रिपेयर किया हुआ है। इसके अलावा जो फुल फॉर्म्स है मैंने इसको भी सेपरेट वीडियो में कवर किया, वो भी कर सकते हैं। हाँ, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का पार्ट है ना, करंट अफेयर्स में एक सेपरेट वीडियो में इंशाल्लाह जितने भी पाकिस्तान की मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के जो सरबराह हैं, कैबिनेट्स आ जाती हैं, मिनिस्टर आ जाते हैं, ठीक है, उनको मैं एक सेपरेट वीडियो में कवर करवा दूँगा आपकी आसानी के लिए पेपर्स इंशाल्लाह पहले पहले, ठीक है। बाकी मैंने इससे पहले भी बनाई हुई वीडियो, लेकिन ये करंट अफेयर्स का आप सभी को पता है जो अभी निगरान सेटअप बना है तो उसमें चेंज हो चुका है, तो इसलिए ये चेंजिंग होती रहती है। तो जो मौजूदा होगी एक पेपर से पहले तीन से चार दिन, या हो सकता है कि चलिए मैं एक हफ़्ता पहले पेपर जब आपकी रोल नंबर स्लिप आ जाएगी ना, तब मैं करंट अफेयर्स के हवाले से सेपरेट वीडियो बना दूंगा ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए, क्योंकि इनसे रिलेटिव भी पाँच से सात क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। बाकी एक चीज़ अपने माइंड में रखिएगा, आपको पेपर इतना डिफिकल्ट नहीं होता। सिर्फ इंग्लिश का अगर आपका बेसिक लेवल स्ट्रॉन्ग है तो आप इजीली वहाँ अटैम्प्ट कर लेंगे। जनरल नॉलेज वो मैंने आपको सोल्यूशन बता दिया, करंट अफेयर्स भी बता दिया, कंप्यूटर का भी बता दिया। तो इन्हीं तीन से चार जो सब्जेक्ट है ना मेजर, इन्हीं में से आपका पेपर आएगा, किस तरीके से आएगा वो भी मैंने आपको बता दिया। तो बिल्कुल भी आपने परेशान नहीं होना, टाइपिंग पर आपने फोकस करते रहना है, साथ साथ प्रैक्टिस भी करते रहना है, और नेक्स्ट आपने ये प्रिपरेशन जो सिलेबस के हवाले से है वो भी उसको कवर करते रहना है। बाकी एक चीज़ और मोस्ट इंपॉर्टेंट, आपकी प्रमोशन मीन कि आपकी कहाँ तक आपकी प्रमोशन हो सकती है अगर आप एलडीसी या यूडीसी पे भर्ती हो जाते हैं। देखिए बतौर UDC और LDC अगर आप भर्ती हो जाते हैं ना तो काफ़ी चांसेस हैं कि आप बतौर असिस्टेंट ही रिटायर्ड हों, तो मीन कि आपकी असिस्टेंट तक प्रमोशन हो सकती है। बाकी मैंने आपको ये भी बताया था कि अगर आप LDC या ग्रेड फोर मीन के दर्जा चार पर भी GHQ में भर्ती हो जाते हैं ना, तो उसकी भी बड़ी अथॉरिटी है, क्योंकि GHQ का तो आपको पता है ना नाम ही काफ़ी काफ़ी पावरफुल जॉब्स हैं। चाहे आप LDC भर्ती हो जाते हैं, UDC भर्ती हो जाते हैं, असिस्टेंट हो जाते हैं, फिर तो क्या ही बात है, ठीक है। अब ये कहने का मकसद नहीं कि LDC की कोई रेपुटेशन नहीं है, मैंने आपको तो दर्जा चहारम के अकॉर्डिंग भी बता दिया कि उसकी भी पर्सनैलिटी मीन कि काफ़ी अच्छी सोशल रिस्पेक्ट भी उसको मिलती है। सैलरी थोड़ी सी कम होती है लेकिन सोशल रिस्पेक्ट और फर्दर पावरफुल के हवाले से वो तो मैंने आपको बता ही दिया कि नाम ही काफ़ी है GHQ का। तो जो जो कैंडिडेट्स भी एलिजिबल हैं आपने लाजमी अवेल करना है इस अपॉर्चुनिटी को, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो रिस्पेक्टिव व्यूअर्स, ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने कोशिश किया जो आप लोगों के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे तो उन्हीं का आंसर देने की कोशिश किया कि आपको थोड़ी सी गाइडेंस मिल सके। अगर आपको मेरी वीडियो से थोड़ा बहुत भी नॉलेज मिला तो आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट सेक्शन में आपने लाजमी फीडबैक देना है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। फिर भी कोई क्वेश्चन आपका इस वीडियो से रिलेटेड हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, मैं आपका लाजमी जवाब दूंगा। आखिर पर यही कि अल्लाह पाक आपको आपके हर एक मकसद में कामयाब फरमाए, अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमत का नज़ूल फरमाए। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।